आज का ये बहुत इम्पोर्टेंट अवसर है। दो महत्वपूर्ण कार्य आज उत्तर प्रदेश की जनता के लिए संपन्न होने के बाद समर्पित किए जा रहे हैं। मैं इस कार्यक्रम में आने से पहले अपने हाथ से लिस्ट बना रहा था, तो मैंने देखा कि पिछले छः साल में प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के नेतृत्व में इस तरह के सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक उत्तर प्रदेश में, वहाँ के मेडिकल कॉलेजेस में और वहाँ की इंस्टीट्यूशंस में, लखनऊ में, झांसी में, गोरखपुर में, इलाहाबाद में, मेरठ में, आगरा में, कानपुर में, वाराणसी में, और वाराणसी में तो दो सुपर दो जगह पर सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक, और इसी प्रकार से आईएमएस वाराणसी और जो जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का, वहाँ पर भी दो स्थानों पर ट्रॉमा सेंटर ये उत्तर प्रदेश के अंदर या तो बनकर तैयार हो गए हैं, समर्पित हो गए हैं। झांसी में तो मुख्यमंत्री जी के साथ मैं स्वयं उपस्थित था, कानपुर में जब शिलान्यास हुआ तब भी मुख्यमंत्री जी के साथ था। मैं हृदय से बधाई देता हूँ कि उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश की सरकार के सहयोग से और भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के नेतृत्व में एक एक करके सभी मेडिकल कॉलेजेस में सुपर स्पेशलिटी की सुविधा और बहुत स्थानों पर ट्रॉमा सेंटर्स की सुविधा इनको विकसित किया जा रहा है। अगर हम अपने पूर्व प्रधानमंत्री जो हम सबके हृदयों में बसते हैं, हमेशा राज करते हैं, अटल बिहारी वाजपेयी जी को स्मरण नहीं करेंगे तो शायद इस अवसर की सही मायने में प्रासंगिकता नहीं होगी। 15 अगस्त 2003 को जब लाल किले की प्राचीर से श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने अपना भाषण दिया था, देश को संबोधन किया था, तो उस समय उन्होंने इस प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना की घोषणा की थी, जिसके तहत देश भर में आने वाले वर्षों में एक तरफ तो इस तरह के 75 super speciality blocks medical colleges में बनाने का कंपोनेंट था और दूसरी तरफ एक दिल्ली के ऑल India इंस्टीट्यूट के बाद देश में छः और नए All India Institute of Medical Sciences बनाने का प्रकल्प था।
आज का सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक का उद्घाटन भी प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा लाल किले की प्राचीर से की गई उस घोषणा के बाद जो वर्षों तक जो तैयारियां हुई, लेकिन उन तैयारियों को वास्तव में अगर किसी सरकार ने प्रैक्टिकली सड़क के ऊपर, ज़मीन के ऊपर लाकर उनको क्रियान्वित किया तो वो Narendra Modi जी की सरकार थी। अटल जी ने एक से छः और All India Institute of Medical Sciences add करने की योजना की शुरुआत की तो प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने 2014 में सरकार में आने के बाद ये कहा कि हम हर प्रांत को एक नया All India Institute of Medical Sciences देने की कोशिश करेंगे। और आज देश में 22 स्थानों पर All India Institute of Medical Sciences अलग अलग योजना अलग अलग डेवलपमेंट के स्टेज में है और उत्तर प्रदेश के लोग विशेष रूप से बधाई के पात्र हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश और बिहार ये दो देश के ऐसे प्रांत हैं जिनको एक एक नहीं दो दो All India Institute of Medical Sciences मिले हैं।